ओम श्री हनुमते नमः। यहाँ पर हनुमान जी का मैसेज गाइस आपके लिए ये है कि आपके अंदर कोई ऐसा फियर है, ऐसी एंजाइटी है, ऐसा डर है या कोई ऐसा तनाव है जो आपको अंदर ही अंदर खाए जा रहा है गाइस। यानी आप बहुत ज़्यादा अंदर से डरे हुए हैं, डिप्रेस्ड हैं, आपको कोई राह नहीं सूझ रहा है गाइस। बहुत ज़्यादा आप तनाव में हैं, तकलीफ़ में हैं। आप बाहरी तनाव नहीं आपको, बल्कि आपको आंतरिक तनाव है। आप खुश नहीं रह पा रहे हैं, आप मन, मन दिल और दिमाग में संघर्ष चल रहा है, मन शांत नहीं आपका, बहुत ही एंजाइटी में है, जिससे कि आपको उससे बाहर निकलने की भी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपसे इस एंजाइटी से बाहर नहीं हो पा रहे हैं गाइस, उस फियर को आप कम नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पे हनुमान जी आपके लिए होप एंड हीलिंग का कार्ड भेज रहे हैं कि आप अपना होप मत खोइए, अपनी आशा मत खोइए, आप अपने आप को हील करिए। यानी आप कोई भी हीलिंग कर सकते हैं, आप मंत्रों का जाप करिए, हनुमान जी के मंत्रों का जाप करिए, या हनुमान चालीसा सुनिए, या फिर आप ऐसे सॉन्ग सुनिए जो आपको हीलिंग प्रदान करे गाइस। यहाँ पे आपके लिए बहुत ही पावरफुल रेमेडीज़ हनुमान जी खुद बोल रहे हैं कि होप मत छोड़ो, हीलिंग करो अपना। हीलिंग करने से आप एकदम स्वस्थ और निरोग महसूस करोगे guys. Open to the learn, अपने आप को खोलो, अपने आप को बंद करके मत रखो। यहाँ पे कुछ सीखने की कोशिश करो, हर हर पल हर घड़ी कुछ ना कुछ सीखो, कुछ ना कुछ करते रहो, अपने आप को कामों में बिजी रखो, व्यस्त रखो, तभी जाके तुम्हारी ये जो फियर है, एंजाइटी है, वो अवश्य दूर होगी। क्योंकि होप ही सबसे बड़ी एक ऐसी फूल है जो कि आप जब वो खिलेगा तो आपको हर तरह का सुख और देगा, सक्सेस देगा, विल पावर देगा गाइस।